MK Jain classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। मैं डॉक्टर MK Jain, नमस्कार। 10th class का जो बच्चे Exam दे चुके हैं और ये एक ऐसा उनके सामने, उनके सामने पेरेंट्स के सामने एक डिलेमा वाली सिचुएशन है कि कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए, किस सब्जेक्ट में वो अच्छा कर पाएगा बच्चा, और उससे भी ज़्यादा ये है कि क्या उसको लाइफ में सक्सेस मिलेगी और उसके लिए क्या प्लानिंग होनी चाहिए। तो मेरा ऐसा मानना है कि सब्जेक्ट का चयन, सब्जेक्ट का सिलेक्शन तो अधिकतर बच्चे कर चुके होंगे, या तो उनको साइंस लेनी है या कॉमर्स लेनी है या आर्ट्स में जाना है। साइंस में अगर है तो साइंस BIOLOGY भी है और साइंस MATHAMATICS भी है, राइट। डॉक्टर बनने का ख्वाब है, मेडिकल से रिलेटेड फिल्मों में जो आपके अलग-अलग जो मेडिकल से रिलेटेड फील्ड होते हैं वहाँ जाने का आपका ख्वाब है, तो डेफिनेटली आप BIOLOGY लेंगे। और आपको इंजीनियरिंग से जुड़े हुए क्षेत्र में जाना है, उन फील्ड्स में जाना है, आपको, आपको कंप्यूटर साइंस में जाना है, इलेक्ट्रॉनिक्स में जाना है, पायलट बनना है, एनडीए में जाना है, आपको माइनिंग में जाना है, आपको ऑटोमोबाइल में जाना है, आपको इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन में जाना है आपको, तो डेफिनेटली आपने सोचा है, आपकी रुचि है, आप MATHAMATICS लेंगे। आपको CA बनना है, सीएस बनना है, कॉमर्स से रिलेटेड फील्ड्स में आपको जाना है, तो डेफिनेटली आपने कॉमर्स के बारे में सोच लिया होगा। तो मैं सोचता हूँ कि टेंथ के Exam को अब काफ़ी दिन कंप्लीट हुए हुए हो गए हैं, तो आपने ये डिसीज़न तो ले लिया होगा। और अगर अभी भी कोई डिलेमा है कि मैं रिज़ल्ट आएगा फिर मैं कुछ करूँगा, कुछ सोचूंगा, तो आप काउंसलर से एक बार ज़रूर मिल लीजिए, राइट। लेकिन अब दूसरी बात आती है प्लानिंग की। तो मैं आपको एक ऐसी प्लानिंग बताने जा रहा हूँ जिसके ऊपर आप चलेंगे, जिसके साथ आप तैयारी करेंगे तो आपके सफलता की जो रेट है वो बढ़ जाएगी। देखिए, एक होता है नॉर्मल स्कूलिंग, जिसमें आप जानते हैं क्या होता है, अब तक आपने वही किया है तो अब तक चल गया, लेकिन आगे चलना प्रॉब्लम करेगा आपके आ, जो आपको, जो आपके सपने हैं, जो आपका डेस्टिनेशन है जहां आपको जाना है, जो आपको टारगेट है, उस नॉर्मल स्कूलिंग से आप अचीव नहीं कर पाएंगे। नॉर्मल स्कूलिंग क्या था, आप अपनी अपनी school में जाते थे, सुबह एक दो बजे आ गए आप, और अब तो आपको तीनों ट्यूशन करनी पड़ेगी, PHYSICS CHEMISTRY मैथ्स या PHYSICS CHEMISTRY BIOLOGY या फिर सी ए सी एस की। तो डेफिनेटली शाम को फिर दो बजे घर पहुंचने के बाद में आपको दो घंटे फिर कोचिंग करनी पड़ेगी, तीन घंटे, तो एटलीस्ट पूरा दिन आपका चला जाएगा।
और मैं बताना ये चाहता हूँ आपसे कि इस सिस्टम से चलने पर आपको सेल्फ स्टडी का बिल्कुल टाइम नहीं मिलेगा और टारगेट को तो आप टच भी नहीं कर पाएँगे। तो मैं एक बार फिर पिक्चर क्लियर करता हूँ ताकि हम अपने पॉइंट पर आ सकें जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। नॉर्मल स्कूलिंग जो अब तक आपने की है वैसे ही 11TH CLASS में साइंस BIOLOGY, साइंस MATHAMATICS या फिर कॉमर्स आप लेके जाएँगे, एक दो बजे school से घर पर आएँगे। आप ये मान के चले नाइन टेंथ में आपने केवल मैथ्स की और साइंस की कोचिंग की होगी, अब आपको सारे सब्जेक्ट की कोचिंग इलेवन ट्वेल्थ में करनी ही पड़ेगी। 99.99% बच्चे करते ही हैं, राइट। शाम को फिर तीन घंटे कोचिंग पे जाना पड़ेगा और टारगेट मतलब BIOLOGY लिए तो मेडिकल का टारगेट, एग्रीकल्चर लिया है तो आपको एग्रीकल्चर कॉलेज में जाने का टारगेट, MATHAMATICS लिए तो IIT, एनआईटी या गवर्नमेंट कॉलेज में जाने का टारगेट, कॉमर्स लिया है तो CA CS का टारगेट, ये आप अचीव नहीं कर पाएँगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप कभी भी सेल्फ स्टडी पे पूरा फोकस नहीं कर पाएँगे। तो फिर ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? तो ऐसी स्थिति में सबसे अच्छा प्रोग्राम है MKJC का, MK JAIN CLASSES का school integrated program. School integrated program का मतलब है कि अंडर वन रूफ आपके स्कूलिंग का भी पूरी फैसिलिटी आपको मिल जाए, मतलब आपका बोर्ड लेवल की भी तैयारी हो जाए, आपको कोचिंग भी मिल जाए, उसके लिए कोई अतिरिक्त समय नहीं देना पड़े, और आपका जो टारगेट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, मेडिकल, IIT, CA, CS, उसकी भी तैयारी आपको अंडर वन रूफ मिल जाए। तो एक ऐसा परफेक्ट बैलेंसिंग वाला सिस्टम है School Integrated Program, जिसमें और MK JAIN CLASSES का School Integrated Program तो डे बोर्डिंग प्रोग्राम भी है, मतलब तीन से चार बजे तक आप school में हमारे साथ रहते हैं, कोचिंग में हमारे साथ रहते हैं, तो आपका पूरा के पूरा बोर्ड का कोर्स हमारी कोचिंग में पूरा हो जाता है। पूरा पूरा आपका कहीं कोचिंग की आवश्यकता नहीं है। नंबर टू, आपका टारगेट, चाहे आपका मेडिकल का NEET का टारगेट है या इंजीनियरिंग का आपका IITJEE और एनआईटी का टारगेट है या CA CS का टारगेट है कॉमर्स के साथ में, ये उसी समय में पूरा हो जाता है, राइट। और आप फिर घर जाके आप अपनी सेल्फ स्टडी कर सकते हैं, क्योंकि छः से सात घंटे का टाइम आपको घर पर मिल जाता है और आपको फिर कोचिंग की आवश्यकता नहीं होती है और आप कॉन्फिडेंट फील करते हैं। नंबर वन। नंबर टू, आपका जब school और कोचिंग अलग अलग करते हैं तो school में कोर्स कुछ और होता है, कोचिंग में कोर्स कुछ और होता है। लेकिन जब आप sip में आते हैं तो कोर्स बिल्कुल इस तरह से स्मूथली चलता है कि एक चैप्टर पूरा करने के बाद में बोर्ड लेवल का, कॉम्पिटिटिव लेवल का जो आपका टारगेट, उसके बाद उसका टेस्ट होता है, फिर अगले चैप्टर पे जाते हैं। हर 15 डेज में कॉम्पिटिटिव Exam का ऑब्जेक्टिव टेस्ट होता है, हर मंथ में एक सब्जेक्टिव टेस्ट होता है। School की तरह ही पेरेंट्स टीचर मीटिंग कोचिंग में भी होती है। आप अपने जो प्रॉब्लम से प्रॉब्लम काउंटर होते हैं जहाँ पर आप बैठ के प्रॉब्लम पूछ सकते हैं। तो School Integrated Program के बारे में नटशेल में अगर मैं कंक्लूड करना चाहूँ तो एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसा अम्ब्रेला जिसके नीचे आपके सभी प्रकार की रिक्वायरमेंट कम हो, पूरी हो रही है, number one. Number two, stress free environment. आप बिल्कुल तनाव में नहीं रहते हैं क्योंकि आपके पास पूरे साल भर का प्लानिंग होता है। नंबर थ्री, 365 डेज में से ये जो sip प्रोग्राम है 250 से 260 दिन, 70 दिन तक चलते हैं, हॉलीडेज बहुत कम होते हैं, तो बहुत कंफर्टेबल तरीके से आप इस कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। फैकल्टी मेंबर बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही कोऑपरेटिव और बहुत ही टैलेंटेड और अपने अपने फील्ड के माहिर होते हैं, इसलिए आपको सब्जेक्ट में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो मैं हर उस बच्चे से जो 11th में आ रहा है, साइंस या कॉमर्स की तरफ जाना चाहता है, वो School Integrated Program के बारे में एक बार ज़रूर जानने की कोशिश करें और बिना और ये तुलना करें कि कहाँ स्ट्रेस ज़्यादा है। स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट के अंदर अपनी सारी रिक्वायरमेंट को पूरा करते हुए आप बेहतर परिणाम की अपेक्षा रख सकते हैं, आप अपने डेस्टिनेशन तक पहुँच सकते हैं, आप अपने सपने साकार कर सकते हैं। तो मैं सभी लोगों से, सभी बच्चों से, पेरेंट्स से, जो टेंथ से 11th में आने वाले बच्चे हैं, मेरे, मैं उनसे कहूँगा, उनको इनवाइट करूँगा कि एक बार MK Jain Classes के जो हमारे School Integrated Program है उसमें आप आके समझने की कोशिश करें, रिजल्ट का इंतज़ार न करें, अपनी पढ़ाई को चालू करें, क्योंकि आपको लगता है कि काफ़ी समय वो नाइन टेंथ में ठीक था, सिक्स सेवन्थ में ठीक था, इलेवन ट्वेल्थ में टारगेट के साथ में बहुत कम समय आपके पास में होता है। कहते हैं well begun is half done, journey of thousand miles begins with a single step. तो पहला कदम आप अपना 11th CLASS में बढ़ा दीजिए, अब आप देरी करने की आपको आवश्यकता नहीं है। सबको बहुत बहुत शुभकामनाएँ और ऑल द बेस्ट। एक बार ज़रूर आप MKJC School Integrated Program को समझने की कोशिश करिए। And if you like this video then share it, uh, for, uh, share with your friends. Thank you so much, all the best, have a great time.